ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। 2024 से पहले ही आप जान लें कि 2024 में स्वास्थ्य से संबंधित कौन सी समस्याएं हमारे साथ खड़ी होने वाली हैं, उन समस्याओं का समाधान क्या है, हमें कौन सी सावधानियां रखना है, कौन सी चीज़ों पर ध्यान देना है। अगर आप ये सभी समझ लेंगे 2024 से पहले तो 2024 का पूरा साल आपके लिए बहुत ही खुशनुमा और अच्छा बीतने वाला है। दोस्तों, आप सभी का चैनल में बहुत स्वागत और आपका बहुत आभार है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में लिखिए हर हर महादेव, जय शिव शंभो। और साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। इस साल की शुरुआत से ही जो राहु और शनि दोनों का मूवमेंट हुआ है और साथ ही साथ शुक्र का भी बदलाव हो ही रहा है, तो मानसिक तनाव से बहुत सारे जातकों को झेलना पड़ेगा और मानसिक तनाव के पूरे माहौल के साथ आपकी लाइफ आगे स्ट्रगल के साथ बढ़ेगी। लेकिन इसमें घबराने की कोई आवश्यकता नहीं और न ही कोई डरने की आवश्यकता है। मैं आपको इसके लिए एक ऐसा प्रयोग बताऊंगा जो बहुत कम समय में इस पूरे प्रभाव से आपको बचा लेगी। दूसरा प्रभाव आपके साथ जीवन में यह होगा कि पेट संबंधित, उदर संबंधित शिकायतें, परेशानियां आपके जीवन में आने वाले समय में होने वाली है। इसलिए बहुत ज़्यादा आप अवेयर रहें। यह सामान्य परिस्थितियां नहीं मैं कह रहा हूँ, ये विशेष परिस्थितियों के लिए कह रहा हूँ कि ये विशेष या कोई गंभीर रोग की तरफ हमें ले जा सकता है और इसका प्रभाव 10 दिसंबर से नज़र भी बहुत सारे जातकों को आ रहा होगा। इसलिए बी अवेयर, सावधान रहने की आवश्यकता है। यह सामान्य परिस्थितियों में नहीं कह रहा हूँ, विशेष परिस्थितियों में यह कह रहा हूँ। तीसरा जो मूल रूप से बात होती है कि इस पूरे मोमेंट में जो मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च जो 3 महीने आंखों से संबंधित शिकायतें भी आपकी राशि के जातकों के साथ में बहुत सारी लोगों में देखने को मिलेगी और इसलिए भी अवेयर रहें आंखों को लेकर। जो भी प्रोटेक्शन आप ले पाएँ वो प्रोटेक्शन लेकर ही आप धीरे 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 आपको आगे बढ़ना है। दोस्तों, इसके साथ स्वास्थ्य को लेकर एक सबसे मोमेंट जो है, सामान्य रोग तो ठीक है, बीपी, शुगर ये एक नॉर्मल नॉर्मल रोग है जो आज के युग में सामान्य है, जो हमारी रूटीन दिनचर्या की वजह से बहुत से जातकों को होती है। लेकिन इन परेशानियों की वजह से हमें बहुत सारी ऐसी परेशानियां हो सकती हैं जो हमें सोचा भी नहीं होगा। इन परेशानियों को दरकिनार करने से, इन परेशानियों को बहुत हल्के में लेने से, ऐसा सामान्य तौर पर नहीं होता है, लेकिन बहुत सारे जातकों को बहुत सारी परेशानियां इसकी वजह से हो जाती है। तो प्लीज़ यहाँ पर आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य संबंधी जितनी सारे आपके साथ नेगेटिविटी क्रिएट हो रही है, चाहे वो किसी भी विंग में हो सकती है। बहुत से जातकों को हड्डी से समस्या, समस्या शुरू हो सकती है और हड्डी रोग इस तरह की होगी, बहुत सारी नेगेटिविटी हड्डी रोग को लेकर हो सकती है। लेकिन यह सभी व्यवस्थाएं मैं कह रहा हूँ, यह विशेष परिस्थितियों में कह रहा हूँ, न कि सामान्य। सामान्य में किसी भी चीज़ को काउंट न करें, यह विशेष परिस्थितियों की मैं बात कह रहा हूँ। अब रही बात मूल ये सभी प्रभाव जो आपके जीवन में चौबीस में होने वाले हैं, इससे आप कैसे बचें, उसके लिए क्या करना चाहिए। सबसे पहला है नियमित रूप से शिवालय आपको जाना है। मैं हमेशा अपने हर एक वीडियो में कहता हूँ, शिव जी का नाम लें, जप लें, शिव जी को जल से अभिषेक करें, रुद्राभिषेक करें और हो सके तो शिव जी के जप करवाएं। आप कई बार गुप्त जप करवाएं, महामृत्युंजय मंत्र जप करवाएं। शिव के जप करवाने से बहुत हमारे जीवन में फ़ायदा हमें होता है। दूसरा प्रयोग आपको यह करना है कि जितना हो सके उतना अन्न दान करें। ज़रूरतमंद लोगों को चावल डोनेट करें, गेहूं डोनेट करें, जो भी खाद्य पदार्थ आप डोनेट कर पाए वो डोनेट करते ही रहें। और तीसरा मूल बात है कि जो भी ज्योतिर्लिंग अपने घर के आसपास हो, ज्योतिर्लिंग दर्शन अवश्य रूप से करें। एक महीने दो महीने में कोई भी बड़े ज्योतिर्लिंग के दर्शन अवश्य रूप से करें। ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से हमें कई सारे रोगों से छुटकारा मिलता है और ईश्वर की असीम हम पर कृपा होती है। इसके साथ ही साथ अगर बहुत ज़्यादा प्रभाव से आप ग्रसित है वर्तमान, तो स्क्रीन पर हमारा नंबर चल रहा है, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात करें। जो भी आपकी निजी कुंडली में चीज़ें चल रही होगी, एक बार स्वास्थ्य को लेकर चीज़ें जो भी चल रही है, आप एक बार ऑब्जर्वेशन करवाएं। इस व्हाट्सएप पे नंबर चल रहा है, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात करें। उसका फीस और शुल्क लागू है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमः शिवाय।